नमस्कार दोस्तों तूली द ब्लॉगर में आप सबका स्वागत है दोस्तों श्राद पक्ष में अगर पूर्वजों को दिखाई दे सपने में अगर पूर्वज आपके सपने में दिखाई दे तो इसका क्या मतलब हो सकता है इसका क्या संकेत हो सकता है तो आज इन ही विश्वर पर बात करेंगे लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर अब तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कीजे बिल बन को दबाईए वीडियो अच्छी लगते हैं तो लाइक शेयर और कमेंट करना बिलक स्लोक में चले जाते हैं वहीं पित्रपक्ष में हैं अगर माहोल को देखकर हमारे मन में कहीं न कहीं कुछ बिछड़े पडी जन ऐसे है जिनकी यादे हमारे साथ बनी होई रहती है ऐसे में सपने में अगर पूर्वज आते हैं स्वभाविक है उनका आना क्योंकि वैज्ञानिक तर्क के आधार पर ये माना गया है या फिर कह लेजिए कि ये बताया जाता है कि हमारे अफ चेतनमन में जिन बातों का गहरा प्रभाव होता है सपने में भी अकसर उनी से संबंदित हमें सपने भी आते हैं तो चलिए जान लेते हैं कि स्राथ पक्ष में सपने में आकर पूर्वज हमसे क्या करना चाहते हैं तो ज़्यादा देर ने किरते हैं और सबसे पहली बात को हम बताते हैं देखि कि इस रात पक्ष में अगर आपका कोई करीबी या फिर कोई मृत परिजन सपने में दिखे तो यह मान लेना चाहिए कि वो हमें किसी अच्छी इच्छा के बारे में वो बताना चाहते हैं यानि कि उनकी मन में कोई इच्छा है जो कि वो हमें बताना चाहते हैं इसलिए उन्ह प्राइके तौर पर उनकी पसंदीदा वस्तु जैसे उनको जो पसंदीदा वस्तु आप जरूरत मंदों को दान कर दीजें। यह पित्री पक्ष के वक्त का समय के मैं बात करी हूँ। अगला है कि क्या होता है इस वक्त होता है कि इस वक्त हमें आशिरवाद मिलता है। और वह आपसे बहुत खुश भी है। तो सपने में आकर वो आपको सुखी संपन रहने और सफलता प्राप्त करने के लिए आशिरवाद भी देते हैं तो इसका एक ये अर्थ भी होता है ठीक है अगला है कि गरूर पुरान में भी इसकी बात की पुष्टी की गई है ये बताया गया है कि किसी मृत परिजन के बार बार सपने में आने का अर्थ है उनकी आत्मा भटकने की स्थिती में भी है इसलिए आत्मा की शांती के लिए आपको रामायन या फिर घर में गीता का पाठ कराना चाहिए ऐसा करने से आपके पूर्वजों की आत्मा को शांती मिलने है तो ये बहुत इंपोर्टन चीज है कि घर में अगर भगवत गीता का पार्ट हो पुराणों का पार्ट हो रामायन का पार्ट हो तो ये हमारे लिए हमारे घर की एनरजी के लिए हमारे सुख सांती के लिए स्वा पर आजाते हैं और अपने परिवार को देखकर प्रसन्न होते हैं सपने में अगर कोई मृत परिजन दिखे तो वह दूर शांती की कह लेजिए तो मुद्रा में खड़ा हो यानि कि आप इस वक्त ऐसा सपना देख रहे हैं कि वह दूर खड़े हैं और बहुत सांती की मुद्र पक्त में आपके घर में कोई शुब समाचार सुनने को मिल सकता है कि उनको शान्ती में देखना निकी आपके घर के उन्नती है तो यह उनको आपके अच्छा होता है त ngah Meg a white person is drawn कि मृत परी जन दिखें बहुत करीब से मानि हमानि एक आप को बहुत करीब से आपको वो दिख रहे हैं या फिर आपके पास आकर वो बात कर रहे हैं तो अगर सपने मिम्रित परिजन आपको अपने घर के करीब बहुत दिखाए देना तो उसका संकेत यह होता है कि वे अपने परिवार से अभी तक मुह नहीं छोड़ पाए हैं और आपके परिवार को छत्र छाया में आज भी वो रखना चाहते हैं तो ऐसा आपको अभाश हो परिजन में अगर निमित आपको रोजाना गाय को दो रोटी जरू खिलानी चाहिए अम आवश्या के दीन भोग लगाना चाहिए ऐसा करने से पित्रों का आशिरवाद और घर में सुक्समृति पनी में अभ आज गटी है तो खास इन चीजों का कहाल रखिएगा छटाहे लेकिन आकरी में सundra में अगर कोई मृत पारीजन आपसे कोई वस्तु मांगें ठीक है तो एक है कई बार क्या होता है? कि हमें ऐसे सizes दिखाई देते हैं जिनमें हमारे मीविट पारीजन आाकर हमसे को या फिर वो भूखे हैं, तो ये भी एक संकेत है, यदि ऐसे किसी वस्तु को आप उनके निमित किसी करीब को दान करते हैं, तो पूर्ण स्रध्धा से किया गया ये दान, उन्हें प्राफ्थ होता है और वो खुश होते हैं, आपको आशिर्वात देते हैं, आपके घर में सु अपनों को इग्नॉर ना करें, अवाइड ना करें, क्योंकि ये चीज होती है, इस वक्त के लिए वो संकेत होती है, जो पुर्वज हमसे चाहते हैं, और वो इसी संकेत के द्वारा, वो हमसे अपने लिए शान्ती की मांग करते हैं, दान की मांग करते हैं, वो इस तरह की च क्वालर के लुट कर दो